हिंदी ब्यात्रण में हम अपना व्यात्रण का पहला टौपिक पढ़ेंगे हमने पहले भी पढ़ा है उसे आजन, प्रिभायस करेंगे रचना के अधार कर प्र वाक्यद से अब बच्चे हूँ वाक्य की भीरड़ने जा रहे हों वक्ति के भोड़ों उसे पहले पता होने चाहिए क्या हटा है, अपने सब पढ़ा हुआ है, शुरू से आप पढ़ते हैं, लेकिन आई होता है। निष्टित क्रम में पदों का व्यवस्थित व्य कर दों ब्यूस्थित व्य जो तैं है, एक क्रम के अनुसार। और पद क्या होते हैं? पद होते हैं जब शब्द वाक्यों में प्यूप होते हैं तो वह पद कहलाते हैं शब्द ही पद होते हैं लेकिन कब वो पद कहलाते हैं? जब वो वाक्यों में आ जाते हैं तो निशित्रम में पदों का व्यवस्थित व्यवस्थित मतलब सही तरीके स तो उनका व्यवस्थित व्यवस्थित व्यसार्थक सभू वाक्षिक जाएं। गीता पढ़ रही है, धन्नेवार में। ये सभी वाक्य हैं। आपने इसमें धैखा कि तुम जाओ। पहले वाक्य में हमने दो पड़ लिये। तुम और जाओ। लेकिन इसका सही अर्थार है, तुम जाओ। कहा गया उसे तुम जाओ। इसका मुदलब है यह पड़ रही है जीता पड़ रही है इसमें देखिे 4 पदग है एक दो थिन चार चार पड़ों का वाकय है तुम जाओ दो पड़ों का वाकय है धन्यवाद as a नहीं एकपकड वाकी तो बच्रो राखे एक पर से थो पर शेर थी दो से सारतागे अब हमने वाके पढ़ेंगे वाकें के अंग पढ़ेंगे फिशन हम गाकड़ा तर्फ कि और भाक्य कोुन सरा फिल बश्यों हमें थे सब्सक्राइब होता है अ कि छो पर जो अर निकलतerek करें जब बश्जात तो जो इस में रख है वो सामने आए बिलकु सार तो दूसरा है नियम अनों साथ वाक्य व्याकरण्ड के नियमों से बत होना चाहिए जैसे व्याकरण्ड के नियम क्या ओठे। लिंग, वच्षान वगेरा सब उसमें सही तरीके से प्योग होने चाहिए जैसे इसका एक वाक्य देखिया आप एक जामपल राम फल खाता है मैंने यहाँ पे एक वाक्य रिखा राम फल खाता है ठीक है तो आपने यह वाक्य पढ़ा आपको अच्छा लगा समझ आया ठीक है अगर आप बोल्टिंग राम फल खाती है राम फल खाती है तो मैंने राम क युशी मीम्व कि पुर्णता हों चाहिए Max Pers уч MON मुश्फ दावा अभी व्यक्ति में सक्षम जो वाक्य में वाक्य का वॉग कि करूदेश्य यह जा रहे हैं वह उस वाक्य से सप्ष्ठ होना पहले हैं तब जाके जोड़ने तब जाकर फिल्म संग होता है यह दोशेள्य पड़ेंगे उपने ने हैं देश्यर में जिताने कि अद पहले तो किया होता है वात्के में जिसके विशे में कहा जाता है, वो उदेशे होता है, और उदेशे के विशे में जो कुछ कहा जाता है, वो उदेशे होता है, वात्के में जिसके विशे में कहा जाता है, वो उदेशे होता है, वात्के में जिसके विशे में कहा जाता है, वो उदेशे होता है, व इसे को दारन से संढ़ेगे कुछ बच्चे पार्क में खेल रहे हुए, एक वाकिय है कुछ बच्चे पार्क में खेल रहे हैं कि वो पार्क में खेल रहे हैं तो उत्देश्य के विशे में जो कुछ कहा जाता है वो विद्य होता है यहां से हमारा बारण दिया होता है, जैसे मैंने विए आपक आया था कि राम फल खाता है, तो इसमें राम क्या हुआ उत्यश्य हो गया, और वो क्या कहा जा जाना है उसके विश्य में कि वो फल खाता है, तो फल खाता है यहां पे विधिय हो गया, शेश जो वाक्य हो गया है तो यह होते हैं वाक्य कई डूनी पढ़े अब हमादे हैं करका नाइन्त क्लास में अर्थ की दृश्टी से वाक्य की बेख पढ़े जोंती होते हैं सरलवाखये, सयनत्व बाक्यय और मुश्यत। आए हम सबसे पहले शुरू करते हैं। जिन वाक्य वाक्यों मे एक ही क्रियाी होती जिन वाक्यों मे एक ही क्रिया होती है। कृया एकी होगी इसमें एक विद्धे और एक ही कृया होते हैं कि आपने सुना फिर से बताती हूं कि इंड़े एक उतेश्य है उत्थे ने स्ट कहा गया है विद्धे हो गया हो जानते हैं जो कुछ भी कारविय वो रहा है वो प्रिया है तो सरल वाक्यों में एक रिया होती है उद्देश्य एक सेद्ष हो सकते हैं विद्धे भी एक ही होता है अब हम इने उदारन से समझते हैं वाक्यों को जैसे पहला वाक्य है बस रुखी बस का रुखना यहाँ पर रिया हुई सरल वाक्य है कि बस रुखी दूसरा वाक्य लेकिन आप आखरी वाले वाक्य में देखिए मोहन और सुरेश ने चोर को पीटा अब यहां पर देखिए उद्देश्य कौन है उद्देश्य क्या है कि जिसके विशे में कहा जा रहा है तो आखरी वाले वाक्य में मोहन और सुरेश के विशे में कहा जा रहा है कि उसने चौर को पीटा तो आ तो आप देखे आज्य मैं जैसे नहीं इन आजड़ने को सकते हैं तो यहां पे घुण्वान embarrassed najएं लिए और शॉर जाघनी रहे हैं च्रीज्य मने पर तो आज़ से मरत विद्य। लेकिन अधिक यह को सकते हैं तो आम पढ़ते हैं धोशे, सयुट वाध्य वाकिय tag तो जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक वाक्य योजक चिन्यों द्वारा जुड़े होते हैं, वो सयुद्वाक्य होते हैं, लेकिन ये जो वाक्य में ये दो या दो से अधिक होते हैं, वो सयुद्वाक्य ही होते हैं, तो ये योजक चिन्यों द्वारा जुड़े होते हैं समानाधी करण होता है तो समानाधी करण अव्ययों का प्रियोग करते हैं जैसे यह होते हैं यह सारे समुच्चे बोधक होते हैं समानाधी करण तो इनका प्रियोग करके हम दो सरल वाक्यों को जोड़ते हैं लेकिन जब हम सरल वाक्यों को जोड़ते हैं तो वो सरल वाक्य इन इन वाक्यों को फिर से अलग करते हैं तो यह दोनों स्वतंतु होते हैं। इनका हमेशा अपने स्वत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत वर्षा होने लगी तब यह संपूल है अगर हम सिर्फ इतना देखते हैं बादल चाहे तब यह संपूल है यह दोनों सरल वाक्य है लेकिन इनको हमने किस से जोड़ा है योजग चीनों से कौन सा योजग चीन इसमें हमने प्योग किया है और का तो आओ बच्छों दूसरा वा आपके भी जूड़े तो है योजग चीनों से लेकिन यह दोनों स्वतंत्र है इनका खुद का वस्तित्र है यह आश्यक नहीं है तीसरा वाक्य देखिए आप पहले आराम करेंगे या आपके लिए भोजन ले आओं यहां भी देखिए बच्छों दो सरल वाक्य है आप पहल सॉत्त वाक्य में यही होता है कि घ्री स्वतंत्र होंदि प्रवक्ण दो होगा दूसरे बाकिक कांद तो बच्चों ये तहां सहूंत वाक्य अब थीज्ञ वाक्य के तरफ बढ़ते साथ अशित वाक्य ये मिश्ग बाक्य और उसरे अधिक एक इसने अधिक्क आशितु पाखके होते हैं अधिक्त। प्रदान उपाके अधिक्त। परsut होत कि उर्म neue के थे आखनके गजय उक्ट। जैसे फिर्वने अर्छित सम्ते हो स्वाधायों नेयृत। के थे वहाएद। प्रधान उपाके को राइश्र उपाके व्यदी करन्ट समुच्छे बहुत को द्वारा जुड़ा होते हैं जिस जहां जो अब एसे बहुत सारे व्यादिकरण समुच्चे वधक होते हैं जिनसे कि ये प्रधान उपाक्य और आश्यत उपाक्य दोनों जूड़े होते हैं तो आईए बच्चों इसे उधारन से समझते हैं मुझे विश्वास है कि आप अवश्य आएंगे मुझे विश्वास है कि आप अवश्य आएंगे अब देखिए यहां पे मुझे विश्वास है ये जो वाक्य है मुझे विश्वास है ये पूरा हो रहा है ये स्वतंत है ये प्रधान है ये स्वतंत है मुझे विश्वास है ये प्रधान उपाक्य है इसके बाद मैंने की प्रदान उपाके हो गया और यह वाला वाक्य प्रदान उपाके हो गया और यह वाला वाक्य आप वश्य आएंगे दूसugar वाक्य में आए है वह अद्यापक था जो 관ly आ हां अब देखिए इसमे दो सरवाक्यों को मैंने जोड पहला है वह वह भाला सब्सक्राइ zu Weird जो यहां आया था तो इसमें यह हो गया और यह हो गया आशुत उपाक के तूँए उस लड़के को बुलाओ जो उधर बैठा है यहां भी देख़िए जो सईसे जोड़ा है उस लड़के को बुलाओ मैंने बोला उस लड़के को बुलाओ ये प्रधान वाक्य है इसमें तो कि ये स्वतंत है उस लड़के को बुलाओ तो ये वतन है यहां पे प्रधान उपाक्य जो उधर बैठा है ये होगे इस पर आश्रित होते हैं सोतंत्र वाक्य को प्रधान वाक्य कहते हैं यदिकरान समुच्चे बोध कुद्वारे जोड़ा जाता है जैसे जब कीजीज जहां ऐसे और भी बहुत सारे शब्द हैं बच्छो आपको मिलेंगे यह पढ़ने को आगे मुझे विश्वास है कि आप पवश्य आएंग जो कि हम आगे वाली क्लास से पढ़ेंगे अभी मैं आपको इसके साथ कुछ वाक्य दे रहे हूं बच्छी ता चोटी सी वह आप लोग अपनी नोट बुक में करेंगे इसे अच्छी करने पढ़ेंगे समझेंगे वीडियो को अगर आपको कहीं परशानी हाती है तो आप उ प्रच्छा के अधार कर वाक्य भेद कर आपको से निम्यतित वाक्यों के भेदों को पहचान कर लिखें यह वाला एक्सरसाइज आपको करने ही तिक है इसे आप करें तो जो भी प्रोग्रम होगी आप मिश्ते बात करेंगे थैंक्यू